पुत्र हनुमान, स्मरन रहे, तुम्हारे पास गुरु देव को ढूनने के लिए अल्प समय ही शेश है। कल सुर्यास से पूर भी तुम्हें गुरु देव को ढूनकर उन्हें स्वेम कोशिश्य के रूप में ग्रिहन करने के लिए मनाना होगा। मैं स्मरन रखूँगा देवर्शी, जब तक मैं गुरु देव को ढूनकर उन्हें मना नहीं लेता, तब तक मैं एक शन भी, नाहीं कहीं रुखूँगा और नाहीं कहीं विश्राम करूँगा। प्रणाम देवर्शी, कल्यान हो हनुमान। हनुमत मार्गव रूध हुआ, अद्रिश सीमा चक्र छुआ। आगे जलती ज्वाला प्रचंद, रिशिका तब हो जाए ना भंग। अब कैसे आगे जाएंगे, कौनसी युक्ति अपनाएंगे। पर आजय नहीं करते स्विकार, है हनुमत में साहस अपार। ये गाथा महाबली हनुमत की, रुचकर लीला राम भगत की, जै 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 रगुनंदन राम। जै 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 महाबली हनुमार। अब हमें प्रस्थान करने की अनुमती परदान कीजिए। कल्यार। क्या हुआ रिशिवत, आपके मस्तक पर चिंता की रेखाय दिखाई दे रही है। चिंता तो है देवरिशी, कहीं मेरी ही भाती, बहर्शी श्रंगी भी मना कर देंगे, तो क्या होगा। वो तो कदाचित ही मना करे। ये तो आप भी जानते हैं। और मैं भी कि अतुन्य तपवल और क्यान के भंडार है महर्शी श्रंगी। आपका कथन सत्य है, देवरिशी। जितने महान महर्शी श्रंगी हैं, उतनी ही त्यागमय तपो निष्ठ। उनकी पतनी है देवी शान्ता। शान्त चित देवी शान्ता। ओ शान्ता जिन्हें दान में दे दिया गया था। उन्ही के पिता महाराजा दश्रत के दौरा। और उन्होंने भी अपने पिता का मनौरत तोण करने के लिए राजमरों का सुख त्याग कर एक राजकुमारी फोते हुए भी एक रिशी पत्मी होना जिलकार गया शान्ता के पती रिशी श्रिंगी नहीं महाराज दश्रत की कामनपूर्ती के लिए पुत्र कामेश्टी यग्य संपन कराया था और उसी फल स्वरूप आयोध्या नरेश महाराज दश्रत को श्री राम, लक्षमन, भरत और शत्रुगन जैसे महान पुत्रों की प्राप्ती हुई हाँ देव रिशी उसी यग्य के फल स्वरूप जो विशेश प्रसाद महाराज दश्रत के तीनों रानियों में बित्रित किया जा रहा था उसी प्रसाद से हनुमान और श्री राम की जोरने के लिला आरंब हुई सत्ते कहा अपने रिशिवर मतंग जब महाराज दश्रत की रानी सुमित्रा को उस विशेश प्रसाद की खीर दी गई थी तो एक चील उनके हाद से छपट्टा मार कर वो खीर ले उड़ी थी वो चील खीर लेकर उड़ते हुए तो मेरू पहुंच किन्तु तभी उसके पंजो से वो खीर छूड गए हीर का हो विशेश प्रसाद पुत्र प्राप्ति की कामना लिए तपस्या कर रहे देवी अंजना की जोली में जागिरा और श्रिंगी रिशी द्वारा किये गए पुत्र कमेश्टी यग के द्वारा उद्पन उसका विशेश दिव्य प्रभाव अंजना की दे में समा आ गया इस प्रकार हनुमान और श्री राम के अंतर संबंदों का सुत्र इन दोनों के जन्म के पूर्वी स्थापित हो गया था हनुमान के जन्में महरश्री श्रिंगी का आशिरवादी सम्मिलित है अता संभव है कि हनुमान की उस दिविता को पहचान कर है श्री शेंगी कदाचित हनुमान को अपना शिश्य बनाना सुविकार करने कि रिशिवर मतंग ने जिस वन कमल वाले सरोवर के विश्य में बताया था वो तो यहीं प्रतीत हो रहा है यहीं कहीं रिशिवर श्रेंगी की कुटिया होनी चाहिए माहबली हनुमत की रुचकर लीला राम भगत की जै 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 रगुनंदन राम जै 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 माहबली हनुमान तिव्य सरोवर को पहचान कि या रिशि कुटियर संधान माता शानता करती धान यहीं है रिशि का तप स्थान हां वो रही कुटिया जै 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 रगुनंदन राम जै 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 माहबली हनुमान पही जै जै माहबली हनुमान भीतर जाकर देखता हूँ हुँ हुँ ये तपस्विनी कदाची त्ये रिशी मात आहे होंगी प्रणाम माते माते क्या ये महारिशी श्रिंगे जी की कुटिया है मुझे उनसे अती शीगर भेंट करनी है ये दिव्य आभा संपन बालक कौन है ये प्रतीत हो रहा है जैसे मैं इससे अंतरमन से चुड़ी हुई हूँ ये गाथा महाबली हनुमत की रुचकर लीदा राम भगत की जै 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 रगुनंदन राम तै जै जै महाबली हनुमान ओ मन स्वर में प्रश्न किया माता शानता ने ध्यान दिया सौम्य रूप छवीमन मोहक सम्मुख उनके खड़ा है बालक दश्रत पूत्री के प्राता राम हनुमत को देख रही अविराम देवस अंत हुआ इंगित देख हुए हनुमत विचलित ये का था महाबली हनुमत की रुचिकल लीला राम भगत की जै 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 रगुनंदन राम तै जै जै महाबली हनुमान आप क्या सोच रही हैं मैं सुमेरु नरेश केसरी जी का पुत्र हनुमान हूँ और आप शीगर बताए महरशी श्रिंगे जी मुझे कहां मेलेंगे पुत्र ये कुटिया उन्हीं की है मैं उनकी पत्नी हूँ शान्ता महराज दश्रत की पुत्री तो आप शीगर बताए वे कहां है पुत्र वो यहां नहीं है वो वहाँ पूर्फ दिशा की ओर है गनेवन में तपस्या थानेवाद माते रुको हनुमान थिकार है तुम सब पर इतने बड़े रक्ष योद्धा होकर भी इतने दिनों में एक नरूपी नरायन के बार में सूचना नहीं ग्याद कर पाए किसी भी कार्या के योग्य नहीं हो तम सब लंकिश प्रियास कर रही है शिगरी वह प्रियास नहीं परणाम चाहिए हमें यदि वो नरायन का अफ्तार है तो हम भी तशानन है तशानन कुछ भी करके कैसे भी करके मुझे उस नरूपी नरायन के बार में सूचना ला कर दो उस नरायन ने संसार को मेरे आतंक से बचाने के लिए पफ्तार धरन किया है ना वो नरायन कहीं पर भी हो सकता है इसलिए तुम सब हर दिशा में जाओ मार काट अत्याचार और अतंक शुरू कर दो चारो ओ इतनी कुरूरता करो किस स्वयम कुरूरता भी धर रहा हो ठै हर एक बालक को चाहे हो संसार के किसी भी गोने मैं क्यों नहां पल रहा हो जहां भी जहां भी कोई बालक मिले उसका अभरन कर लो जो तुम्हे रोकने आए उसका वुद कर दो उन समस्त बालकों को दंदक वन में एकत्रत करो जा मैं स्वयम उस नरुपी नरायन को मृत्यू टंड दुगा देखते हैं नरायनी शक्तियां कैसे सफल होते हैं जाओ! ऐसा ही होगा महवाली जाए लंकेश जाओ लंकेश सोरे भी अस्तोने को है मुझे शीग रही पहुचना होगा मुझे रिशी माता ने तो इसी दिशा की और इंगित किया था यहीं कहीं आँगे रिशीवर बालक हनुमान तो पूरी बात सुने बिना ही चला गया रिशीवर विशेश तापस भाव को प्राप्त करने के लिए खोर्त अपने लीन है यह तुम्हें उसे बता ही नहीं पाई कहीं कोई अनर्थ न हो जाए उसके साथ कहीं ऐसा न हो कि हनुमान के द्वारा उनका तब भंग हो जाए कहीं वो उन्हें श्राप न दे दे कोई अनर्थ होने से पहले ही मुझे कुछ करना होगा जब जब ढ़ें जए इव रहे ही वोने से टुम्हेंक व्नी अनर्थ होग्ट कि झाल्थ होग्ट कि अजए यह दो जिलता है कि अजए यह झाल्थ कि पुम्हें पूम्हें जजए कि अभव़ें अजए वो अगनी क्यों चल रही है वन में कोई है क्या वहाँ मुझे कुछ करना होगा मुझे शीक्री स्वामी के पास पहुचना होगा यह तो भीशन अगनी चल रही है यह तो वन के पशुओं को भी भस्म कर देगी मुझे पशुओं की रक्षा करनी होगी यह तो महर्शी श्रिंगी है मुझे हनुमान को रोकना होगा यह अगनी तो विक्राल रूपदारन किये हुए है यदि यह पूरे वन में फैल गई तो वन्य प्रानी संकत में घर जाएंगे इस अगनी से तो महर्शी श्रिंगी पर भी संकत आ सकते हैं मुझे शगनी को फैलने से रोकना होगा मुझे श्रिंग है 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 हनुमान कहा गया आसपास तो कहीं दिखाई नहीं दे रहा है कहीं उन लप्टों में तो नहीं नहीं रिशिवर के तब के तेज से उत्पन इन लप्टों को पार करके भीतर जाना सेज नहीं है हाँ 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 यह अगनी की लप्टें तो मुझे भीतर जाने ही नहीं दे रही है कुछ तो करना होगा